4 दिसंबर से 10 दिसंबर तक का समय तुला राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी इस दिसंबर माह के सप्ताह के तुला राशि फल के बारे में। ये जो सप्ताह है ये आपके लिए किस तरह के परिवर्तन लेकर आया है, इस सप्ताह में किस तरह के योग बन रहे हैं, क्या ग्रहों की स्थिति होने वाली है, किस तरह के लाभ आपको देखने को मिलेंगे, क्या-क्या आपके जीवन में बदलाव होने वाले हैं, तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में विस्तार से मिलेगी। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ मिलेगी आपको अपनी राशि से जुड़ी हर एक जानकारी समय पर। अब 4 दिसंबर से 10 दिसंबर तक अगर हम ग्रहों की स्थिति की बात करें तो देखिए, सबसे पहले तो चंद्रमा की स्थिति देख लेते हैं। चंद्रमा सिंह राशि, कन्या राशि और तुला राशि, इन तीन भावों में सक्रिय रहेंगे और इन तीन भावों में चंद्रमा की जो सक्रियता है उसी के आधार पर आपकी जो दिनचर्या है उसमें भी कई तरह के परिवर्तन देखने को मिलेंगे। सप्तमी तिथि के साथ सप्ताह की शुरुआत होगी और द्वादशी तिथि तक ये सप्ताह रहेगा। योगों की अगर मैं बात करूं तो देखिए, एक से एक बढ़िया योगों का निर्माण इस सप्ताह में हो रहा है, क्योंकि यहाँ द्विपुष्कर योग, गजकेसरी योग, शश नाम का राजयोग, सर्वार्थ सिद्धि योग तो कई दिन बनने वाला है। ऐसे ऐसे योग बन रहे हैं जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, जो आपके जीवन में कई तरह के बड़े बदलाव लेकर आना चाहते हैं। तो ये सप्ताह में किस तरह से आप इन चीज़ों का फ़ायदा उठा सकते हैं। ग्रह कोई राशि नहीं बदलेगा, सभी ग्रहों ग्रह अपनी अपनी स्थिति पर होंगे। आपके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट ग्रह होने वाले हैं सप्ताह में, एक तो आपकी राशि के स्वामी शुक्रदेव हैं जो आपकी लगन में विराजमान हैं, बहुत मजबूत स्थिति में है। दूसरा आपके द्वितीय भाव में सूर्य और मंगल की युति है, ये भी आपके लिए बहुत बेनिफिट देने वाले रहेंगे। तो चलिए अब विस्तार से जान लेते हैं इन सात दिनों के बारे में, क्या लाभ और कहाँ सावधानी और क्या उपाय आप कर सकते हैं और कौन सा दिन सबसे बेहतर रहेगा। तो तुला राशि की हम बात कर रहे हैं और ये जो तुला राशि है यहाँ गुरु बृहस्पति आपके सातवें भाव में मौजूद हैं। देखिए, सातवें भाव में गुरु बृहस्पति की जो मौजूदगी है वो आपको आपकी फिटनेस की तरफ आपके लिए आपके ध्यान को आकर्षित करेगी। शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से आपको संतुष्टि रहेगी और आप अपने आप को फिट रखने के लिए अपनी आ, अपने खुद के नियमित रूप से अपने ध्यान पर, अपने योग पर आप ध्यान दे पाएंगे। ऐसे में कुछ अच्छी चीज़ों से भी आप जुड़ सकते हैं, जैसे बाहर जाकर खेलना कूदना हुआ, ऐसी गतिविधियों में भी आप हिस्सा ले सकते हैं, अपनी भागीदारी दर्ज कर सकते हैं। ये सप्ताह आपको कुछ बड़ी चीज़ें भी देने वाला है, क्योंकि अभी देखिए, एक तो संयोग बहुत अच्छे बने हुए हैं क्योंकि आपके राशि के स्वामी फिलहाल आपकी लगन में विराजमान है, जो आपके लिए काम करने वाले हैं, आपके ऊपर काम करने वाले हैं। तो आप ये जरूर सोचिए इस सप्ताह में क्या नहीं मिल सकता है आपके लिए। अपने परिवार की किसी जमीन या फिर जायदाद से अचानक से धन प्राप्ति के योग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो सप्ताह के मध्य में है।
यहाँ किसी भी तरह के जोश में आकर आपको कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाना है जिससे आप अपने होश खो जाएं। कई बार होता है ना, ओवर कॉन्फिडेंट होकर या फिर एक्स्ट्रा एक्साइटेड होकर चीज़ें जो है वो बिगड़ जाती हैं, वरना मुनाफा कम हो जाए और नुकसान में बदल जाएगा। तो लेकिन बहुत अच्छे योग बने हुए हैं आपके लिए अचानक से बड़े धन लाभ के। बस थोड़ी सावधानी आपको रखनी है, अपने आप को काबू में रखना है। और इसके साथ ही आपको इस पूरे सप्ताह में अपने भाई बहनों का समय समय पर आपको सपोर्ट मिलता रहेगा और उनके सपोर्ट से, उनकी सहायता से आप कुछ चीज़ों को बड़ा अच्छा करने में भी सक्षम होंगे, बड़े सुचारू रूप से आप जीवन को चलाने में भी सक्षम होंगे। और ये समय आप जब आप अपने भाई भाई बहनों से बात करते हैं तो थोड़ा आराम से, और बेहतर होगा कि थोड़ा सा आप आवेश में आकर बात ना करें, बस इस चीज़ का ध्यान रखें। अब देखिए शनि की मैं बात करूं तो शनि पांचवें भाव में मौजूद हैं। अब शनि की भी मौजूदगी आपके लिए बहुत शुभ है, क्योंकि इस वजह से आपके जो दफ्तर है, आपका जो ऑफिस है, वहाँ आपको कोई ऐसा काम मिल सकता है जिसे आप हमेशा से करना चाहते थे। एक ऐसी चाह होती है ना कि आपको लगता है काश ये योजना मुझे मिली होती या फिर इस काम में मैं शामिल हुआ होता, तो वो चीज़ें आपकी इस समय पूरी हो सकती हैं। अब तैयार रहें कि आपको उस जो काम आपको मिला है उस काम के ज़रिए आप आगे निकल पाएँ और जल्दबाजी में, जोश में आकर होश खोने से बचें। ये चीज़ यहाँ भी लागू होती है। लापरवाही बिल्कुल ना करें, उस काम को समय से पहले पूरा कर लेंगे तो अच्छा रहेगा, तभी आपकी पदोन्नति सुनिश्चित हो सकेगी। अगर हम शिक्षा की बात करें तो अगर आप एक स्टूडेंट हैं और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए भी बहुत अच्छा समय है, क्योंकि यहाँ तो बुध आपके लिए बहुत अच्छे बने हुए हैं। आपको अपने परिवार का सपोर्ट मिलने वाला है, आपके जो फैमिली के मेंबर्स हैं वो आपको बड़ा प्रोत्साहित करने वाले हैं और कोई आपका शिक्षक, कोई आपका गुरु, कोई आपका टीचर आपको कुछ ऐसी चीज़ें भेंट कर सकता है जो आपके लिए ज्ञान की कुंजी के स्वरूप में प्राप्त हो सकती हैं, या आप कह सकते हैं आपको काफ़ी अच्छा ज्ञान प्राप्त होने वाला है, तो उसके लिए भी आपको ज़रूर तैयार रहने वाला है। तो ये सप्ताह को मैं आपके लिए शुभ ज़रूर बिल्कुल कह सकती हूँ हंड्रेड परसेंट कि ये सप्ताह आपके लिए ढेरों खुशियाँ लेकर आया है। बड़े बड़े बदलावों के साथ कई ऐसी चीज़ें भी जो हर किसी को अपने जीवन में चाहिए होती हैं, कुछ इस तरह की चीज़ें भी आपके लिए यहाँ आपके आपको जीवन में मिलेंगी। देखिए काम आपके चारों ओर है, वो आपके पास सब कुछ है जो आपको चाहिए। और कई बार ऐसा होता है ना कि जिस चीज़ों को हम बाहर ढूंढ रहे होते हैं वो हम, हम हमें अंदर से मिलती है, यानी खुशी भीतर से आती है। अच्छी चीज़ें आप आपको आकर्षित करेंगी, आप आभारी रहें, अच्छी चीज़ों की तरफ आकर्षित भी हों, लेकिन काम सबसे पहले आपके लिए इंपॉर्टेंट होना चाहिए। आप सबसे पहले काम को करें। शुभ समाचार या कोई उत्सव आपके निकट हो सकता है, आनंद लें, बहुत अच्छा समय रहेगा। अविवाहित लोगों को जीवन साथी मिल सकता है और शादी विवाह की बातें भी चल सकती हैं। बस अपने फिटनेस और अपने स्वास्थ्य, इन चीज़ों का जितना अधिक का ध्यान रख लेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट देने वाला रहेगा। और साथ ही जो योग है ना, वो कई तरह के ऐसे योग इस सप्ताह में निर्मित हो रहे हैं जो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले हैं। एक तो खुशियां दस्तक देने वाली हैं जो निजी जीवन में, आप उसको वैवाहिक जीवन से जोड़ सकते हैं, लव लाइफ से भी जोड़ सकते हैं। आपके जीवन साथी के साथ आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत बढ़िया रहने वाली है और आपको कई समारोह में जाने का मौका भी मिलेगा, मन भी प्रसन्न रहेगा, रोमांटिक लाइफ होगी। ये एक सुखद सप्ताह है वैवाहिक लोगों के लिए, बहुत ही शानदार, घूमने फिरने, पार्टी करने, मौज मस्ती, इन सभी चीज़ों के लिए मन भी प्रसन्न रहेगा और जीवन हर तरह से ऐसे मालूम होगा जैसे अनुकूल चल रहा है। नौकरी में भी चीज़ें अच्छी रहेंगी, पारिवारिक जीवन में भी सुख शांति बनी रहेगी। और बस इस सप्ताह में तो आपको जो एक चीज़ जिस पर फोकस करना है वो यही है कि अति आत्मविश्वास से आपको बचना है, क्योंकि ओवर कॉन्फिडेंट हमेशा नुकसानदेह होता है। तो बस उसी से, ओवर कॉन्फिडेंट से आपको बचना होगा। बाकी चीज़ें तो बड़ी आसानी से काम करके आपको जीवन में आगे लेकर जाने ही वाली हैं। अब यहाँ बात करते हैं हम एकादशी की, जो कि नौ दिसंबर को है, उत्पन्न एकादशी। ये मार्गशीर्ष माह की पहली एकादशी है। तो इस दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की आराधना ज़रूर करें और भगवान विष्णु को एक पीले फूलों की माला अर्पित करें। ये माला गेंदे के फूल की भी हो सकती है। पीली मिठाई का भोग लगाएं और साथ ही शाम को एकादशी कथा जरूर सुनें। सुबह को भी सुन सकते हैं जब आपको वक्त मिले, लेकिन सुने ज़रूर, बहुत अच्छा रहेगा। और साथ ही केसर वाली खीर बनाकर उसका भोग लगाकर वो गरीबों में आप उस भोग को बांटें। ये एक ऐसा उपाय है जो वाकई में बहुत उत्तम रहेगा। और हाँ, एक चीज़ और, इस जो खीर होगी इसमें तुलसी दल ज़रूर डालें, फिर आपको उसका परफेक्ट मिश्रण बनेगा और वो आपके लिए बेनिफिट देने वाला रहेगा, आपकी इच्छाओं को पूरा करने वाला रहेगा, आपको खुशी देने वाला रहेगा। तो ये चीज़ें आप ज़रूर कर सकते हैं। बाकी देवी लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं और शुक्रदेव आपकी राशि के स्वामी हैं, तो शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी के लिए खुद से ही घर में बैठकर यज्ञ यज्ञ और हवन, इन चीज़ों का आनंद जरूर लें। इससे देवी लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके ऊपर होगा। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।